दोस्तों, ये एक नया manhwa है और इस manhwa की शुरुआत में हमें एक नए वर्ल्ड को दिखाया जाता है जहां की टेक्नोलॉजी बहुत ही ज्यादा एडवांस होती है। इन लोगों ने अपनी टेक्नोलॉजी को इतना ज्यादा एडवांस बना लिया है, यह नॉर्मल गेम में भी रियल लाइफ का मजा ले सकते हैं। इस गेम की मदद से ये अपने शरीर के सारे भागों को कंट्रोल कर सकते हैं और उसका रियल लाइफ में मजा ले सकते हैं। लेकिन यह लोग यही नहीं रुके, इन लोगों ने टेक्नोलॉजी को और भी ज्यादा एडवांस बना डाला। ये गेम इतना ज्यादा मजेदार हो चुका है, कोई भी इसका विरोध नहीं कर सकता। फिर इसके बाद हमारे मैन कैरेक्टर को दिखाया जाता है जो बेड पर लेटकर अपने गेम को बड़े ही मजे के साथ खेल रहा होता है और हम देखते हैं उसके हाथ हवा में हिल रहे होते हैं, लेकिन अचानक से वह चिल्लाने लग जाता है, कहता है कि ए तुम लोग कहाँ जा रहे हो, लोग मेरा विरोध नहीं कर सकते। ली हुआन को खाली समय मिल चुका है, तुम्हें मेरा साथ देना होगा। और यह कहते ही मैन कैरेक्टर चुप हो जाता है और वह अपने मन में कहने लग जाता है कि मैं तो इस गेम को खेलना ही नहीं चाहता था, मैं इस गेम को छोड़ना चाहता हूं, क्योंकि 10 साल पहले चौथी पीढ़ी इस गेम में पूरी तरह से मास्टर बन चुकी थी, लेकिन पांचवीं पीढ़ी के लिए इसे गेम को और भी ज्यादा एडवांस बनाया गया और दोबारा से शुरू करने के लिए कहा गया, जिसकी वजह से सारे के सारे कैरेक्टर पूरी तरह से खत्म हो चुके हैं। अब हमें ये गेम दोबारा से शुरू करना होगा और मैं ही उन 300 मिलियन लोगों में से एक हूं और मेरी रैंक उसे समय 97 थी। मुझे उसे रैंक तक पहुंचाने के लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किलों से गुजरना पड़ा था और मेरा नाम ली हुआन आर्च। फिर इसके बाद लाई हुआन अपने मन में सोचने लग जाता है कि मैं इस गेम को इसलिए नहीं छोड़ना चाहता हूं कि मैं इस गेम में बुरा हूं, बल्कि मैं तो इस गेम में बहुत तेज ज्यादा अच्छा हूं और इस गेम का मास्टर हूं। इसलिए इस गेम के डेवलपरों ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि मैं इस गेम को दोबारा से खेलूं, जिसकी वजह से उन लोगों ने मुझे एक सेट भी दिया। ये काफी ज्यादा मजेदार है मेरे लिए और आज मैं इस गेम को दोबारा से कई सालों बाद खेलने जा रहा हूं। फिर इसके बाद हमारे मैन कैरेक्टर के सिस्टम को दिखाया जाता है जो कह रहा होता है कि ली हुआन दोबारा से इस गेम में आ चुके हैं, कनेक्टिंग जारी हो रही है और हम देखते हैं कि हमारा मैन कैरेक्टर उसे गेम में आ चुका होता है और उसका सिस्टम कह रहा होता है कि आपका कोड जारी हो रहा और आपके पिछले वाले कैरेक्टर की सारी की सारी रैंकिंग अगले वाले कैरेक्टर में ट्रांसफर की जा रही है। और हम देखते हैं कि हमारा मैन कैरेक्टर उसे गेम के वर्ल्ड को देख रहा होता है और कहने लग जाता है कि उन लोगों ने कहा था कि इस भूल भुलैया वर्ल्ड को और भी ज्यादा एडवांस बना दिया गया है और यह देखने में भी काफी ज्यादा अलग लग रहा है। लगता है कि आज तो मुझे मजे आने वाले। फिर इसके बाद ली हुआन का सिस्टम कहने लग जाता है कि अगर आप अपना कैरेक्टर बनाते हैं तो आपको 1,97,000 सीपी दी जाएगी। ये सुनने के बाद हमारा मैन कैरेक्टर तो हैरान ही हो जाता है और अपने मन में कहने लग जाता है कि ये लोग इतने कंजूस क्यों हो सकते हैं कि मुझे इतनी कम सीपी दे रहे हैं, जबकि मैं चौथी पीढ़ी बहुत ही अच्छा रैंकर था। और वह अपने सिस्टम से कहने लग जाता है कि तुम कितने बकवास हो, कि इतने अच्छे रैंकर के साथ बुरा कैसे कर सकते हो। और ये सुनते ही ली हुआन का सिस्टम कहने लग जाता है कि आपने अपना कोई कैरेक्टर नहीं बनाया है और इसके अलावा उस सेट के कैरेक्टर को भी नहीं चुना है जिसे आप खरीदना चाहते हो। और हम देखते हैं कि ली हुआन का सिस्टम सेट से जुड़े हुए कैरेक्टर की लिस्ट दिखाने लग जाता है और हम देखते हैं उसमें सबसे बड़ा सेट प्रीमियम लग्जरी सेट होता है, जिसमें एक कॉम्बैट स्किल और एक मैजिक ग्रेड कॉम्बैट की स्किल और बहुत सी स्किल दी जाती हैं और एक रियर वेपन भी दिया जाता है। और हमारा मैन कैरेक्टर मन में सोच रहा होता है कि ये सेट काफी ज्यादा कमाल के लग रहे हैं और वह कहने लग जाता है, मुझे इसमें से कौन सा सेट चुनना चाहिए? उन लोगों ने तो इसे और भी मुश्किल बना दिया है मेरे लिए। अगर मैंने चुनने में कोई गलती की तो मैं एक घटिया कैरेक्टर को ले बैठूंगा। मुझे ये सोच समझकर चुनना होगा ताकि मैं आगे चलकर और भी ज्यादा अच्छा रैंकर बन सकूं। और हम देखते हैं कि हमारा man character premium luxury set को 1500 सीपी के साथ चुन ले लेता है और बड़े ही खुशी के साथ कहने लग जाता है कि यह काफी ज्यादा कमाल का था, चाहे मेरे इसमें कितने ही पैसे लग जाए, मुझे ये सेट लेना ही था ताकि मैं नंबर वन रैंकर बन सकूं। और हम देखते हैं कि ली हुआन का सिस्टम उससे कहने लग जाता है कि इसके लिए आपको तीन बिलियन देने होंगे, जिसे सुनने के बाद हमारा मैन कैरेक्टर ली हुआन अजीब तरह से हंसने लग जाता है और अपने मन में कहने लग जाता है कि इसमें सोचने वाली कौन सी बात, मुझे ये लेना ही है क्योंकि चौथी पीढ़ी मैं एक रैंकर बनकर बहुत ही ज्यादा पैसा कमाया था। और हम देखते हैं कि ली हुआन उस लग्जरी सेट को चुन लेता है।
चुन लेता है।
पर हम देखते हैं कि ली हुआन का सिस्टम उसके सामने कैरेक्टर की लिस्ट दिखाने लग जाता है, जिसमें उम्र, शकल, वजन और बहुत सी चीजें दिखाने लग जाता है। और ये सब देखने के बाद ली हुआन अपने मन में सोचने लग जाता है कि अगर ये ऐसा है तो मुंह कुछ अच्छा करना होगा और कोई शानदार नाम भी रखना होगा। और हम देखते हैं कि हमारा मैन कैरेक्टर अपने गेम कैरेक्टर को चुनने लग जाता है और वह अपने मन में सोच रहा होता है कि पिछली गेम में जो सीपी मुझे मिली थी मैं वो सारी लगा दूंगा। और ये सोचने के बाद ली हुआन अजीब तरह से हंसने लग जाता है और कहता है कि मुझे दुनिया का सबसे खतरनाक रैंकर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। अब मैं इस कैरेक्टर के साथ में अपने वाले पिछले वाले कैरेक्टर को भी डिफीट कर सकूंगा। ये काफी ज्यादा मजेदार होगा मेरे लिए। मुझे किस्मत ने दोबारा से ताकतवर बनने का मौका दिया है, मैं इस मौके को नहीं जाने दूंगा। अब सिर्फ तुम लोग मुझे देखना, मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि एक असली रैंकर कैसा होता है। मैं दिखाऊंगा कि इस भूल भुलैया वाले वर्ल्ड में कैसे राज किया जाता है। मैं तुम्हें चौथी पीढ़ी के रैंकर की ताकत को दिखाऊंगा। अब मैं इस कैरेक्टर में अपनी सारी की सारी सीपी को लगाने जा रहा हूं। ये काफी ज्यादा मजेदार होगा मेरे लिए। और ये कहते ही ली हुआन जोर जोर से हंसने लग जाता है। फिर हम देखते हैं कि ली हुआन का सिस्टम ली हुआन को कहने लग जाता है कि आपको भूल भुलैया वर्ल्ड में पहुंचा जा रहा है, आप इस सिटी में पहुंच चुके हैं, आप वहां पर जाकर काफी ज्यादा मजे करना। फिर इसके बाद हमें एक सिटी को दिखाया जाता है जो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होती है।
और हम देखते हैं कि वहां पर बहुत सारे लोग इधर से उधर जा रहे होते हैं और वहां पर कुछ हंटर भी मौजूद होते हैं, लेकिन हम अचानक से देखते हैं कि बहुत सारे लोगों की नज़र किसी पर पड़ जाती है, जिसे देखकर वह बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाते हैं और कुछ लोग तो डर भी जाते हैं। पर हम देखते हैं कि वहां पर एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक आदमी आ चुका होता है, जो देखने में काफी ज्यादा खतरनाक लग रहा होता है। और हम देखते हैं कि इसके आसपास से बहुत सारा डेविल ओरा निकल रहा होता है और हम देखते हैं कि अचानक से उसे खतरनाक आदमी की नज़र एक औरत पर पड़ जाती है, जिसे देखने बाद में वह औरत अपने सर को दूसरी तरफ कर लेती है और काफी डर भी जाती है। लेकर हम देखते हैं कि वह खतरनाक आदमी उसे लड़की का हाथ पकड़ लेता है और कहने लग जाता है कि है लेडी, जिसे सुनने के बाद वह लड़की बहुत ही ज्यादा डर जाती है और कहने लग जाती है कि प्लीज मुझे जाने दो। और यह सुनने के बाद तो वह खतरनाक आदमी उसके हाथ को कसकर पकड़ लेता है और कहने लग जाता है कि मुझे गिल्ड पर जाना है, मुझे बताओ कि वहां का रास्ता कहाँ पर है, नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगा। जिसे सुनने के बाद वह लड़की रोने लग जाती है और कहने लग जाती है कि मैं आपको बताती हूँ, मैं वहां पर आपको ले जाऊंगी, प्लीज मुझे जाने दो। और हम देखते हैं कि उस खतरनाक आदमी के पीछे हमारा ली हुआन भी होता है, जो उसे देखकर बहुत ही ज्यादा डरा हुआ भी होता है। और पीछे से वह भीड़ कहने लग जाती है कि वह नौसिखिया हंटर उसे खतरनाक आदमी के पीछे क्या कर रहा है कि वह मर भी जा सकता है, उसे वहां से हट जाना चाहिए। और दूसरा बंदा कहने लग जाता है कि लगता है कि वह कुछ एडवेंचर करने के मूड में है, जिसे सुनने के बाद एक और बंदा कहने लग जाता है कि जरा उसके आइटम सेट को तो देखो, वह कोई मजाक नहीं है, वह तो एक मॉन्स्टर है। मेरी नज़र उससे थोड़ी देर के लिए मिली थी और मुझे लगने लगा था कि उसकी नज़रों में अगर मैं थोड़ी और देर देखा तो मारा जाऊंगा। वह सचमुच एक गॉड डेविल है। लेकिन हम अचानक से देखते हैं कि वह खतरनाक आदमी हमारे ली हुआन को घूरता है और कहने लग जाता है कि मुझे गिल्ड का पता चल गया है, चलो यहां से चलते हैं। और यह सुनते ही ली हुआन हैरान हो जाता है। फिर इसके बाद हम देखते हैं वह आदमी उन दोनों को अपने साथ ले जा रहा होता है, जिसे देखने के बाद पीछे से भीड़ चिल्लाने लग जाती है, जिसमें से कुछ लोग कहने लग जाते हैं कि तुम गंदे कहीं के, तुम इसे कहाँ ले जा रही हो, जिसे सुनने के बाद दूसरा बंदा कहने लग जाता है कि तुम बहुत ही ज्यादा बेकार हो, तुम तो यहां से चले जाओ, नहीं तो तुम हमारे हाथों से मारे जाओगे। और हम देखते हैं कि वह लोग वहां से जा रहे होते हैं और अभी भी लोग चिल्ला रहे होते हैं कि तुम दोनों की जोड़ी बहुत ही ज्यादा बेकार है। फिर इसके बाद हमें एक गली को दिखाया जाता है जहां पर बहुत सारे गुंडे बैठे हुए होते हैं और वह किसी को देखने लग जाते हैं। और हम देखते हैं कि वहां पर वही खतरनाक आदमी पहुंच जाता है और उसके साथ साथ ली हुआन भी आया हुआ होता है।
और हमें बताया जाता है कि इस खतरनाक आदमी का नाम सीजर है और हम देखते हैं कि वह सीजर उन गुंडों को देखने के बाद कहने लग जाता है कि तुम घूर घूर कर किसे देख रहे हो, क्या तुम मेरे हाथों से मरना चाहते हो? और ये सब सुनने के बाद हमारा ली हुआन अपने मन में कहने लग जाता है कि आखिरकार मुझे क्या गलती हो गई जिसकी वजह से यह मुझे मिल गया। अगर किसी को पता लगा कि मैं इसका मालिक हूं और ये खतरनाक राक्षस मेरा गुलाम है तो सब लोग इसे मजाक समझेंगे। क्या मेरा सारा का सारा पैसा है इसे गुलाम बनाने में लग गया? मुझे अपने ऊपर बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा, लेकिन यह कोई मजाक नहीं है। फिर हमें एक घंटे के पहले के सीन को दिखाया जाता है जहां पर ली हुआन अपने सेट कैरेक्टर को चुन रहा होता है और वह कहने लग जाता है, भलाई मैंने उसे बनाया है, लेकिन वह कमाल का है। मैं सचमुच एक ग्रेट क्रिएटर हूं। उसके पास सचमुच रियर स्किल और रियर इक्विपमेंट्स होंगे। यह पहली बार है जब मैं किसी को इतनी ज्यादा ताकत दे रहा हूं। ना जाने वे कैरेक्टर कितना ज्यादा खतरनाक होगा, लेकिन इसे देखने से ऐसा लग रहा है कि जैसे यह एक मॉन्स्टर हो। फिर इसके बाद ली हुआन अपने मन में सोचने लग जाता है कि यह काफी ज्यादा अच्छा है। लोग विश्वास करेंगे कि मैं एक सच में रियर रैंकर हूं। मैं जो तीसरी श्रेणी का गेमर नहीं बन सका, लेकिन अब मेरा सब पर काबू पाने का वक्त आ गया है। यही तो है एक रैंकर का रहस्य। यह सचमुच मेरी नई ताकत है और इस ताकत को मैं हमेशा बढ़ता ही रहूंगा। और हम देखते हैं कि ली हुआन का सिस्टम कहने लग जाता है कि आपका कैरेक्टर तैयार हो रहा है, जिसे सुनने के बाद ली हुआन अजीब तरीके से हंसने लग जाता है और अपने मन में कहने लग जाता है कि मैं अंदाजा नहीं लगा सकता कि इसकी ताकत कितनी होगी। यह सच में बहुत ही ज्यादा कमाल का होगा। फिर हम देखते हैं कि ली हुआन का सिस्टम उसका सेट कैरेक्टर बना रहा होता है और हम देखते हैं कि यह वही खतरनाक सीजर होता है। और हम देखते हैं कि ली हुआन सीजर को देखने के बाद अजीब तरीके से हंसने लग जाता है और अपने मन में कहता है कि ये वही आदमी है जिसे एक महान आदमी ही बना सकता है। यह काफी ज्यादा कमाल का है। और ली हुआन का सिस्टम कहता है कि आपका सेट कैरेक्टर पूरी तरह से तैयार है और इसका नाम सीजर है। उसे देखने के बाद ली हुआन अपने मन में कह रहा होता है कि जरा उसकी आंखों में तो देखो, वह कितना शानदार लग रहा है। यह देखने से काफी ज्यादा ईमानदार लग रहा है। हालांकि यह दिखने में काफी ज्यादा डरावना और खतरनाक भी लग रहा है, लेकिन वह मेरी बात को कुत्ते की तरह मानेगा। यह काफी ज्यादा कमाल का है और मैं उसका मालिक हूं, लेकिन यह मुझे इतना घूर क्यों रहा है? चलो अब छोड़ो, मैं अब अपने गेम को चालू कर देता हूं। और ली हुआन का सिस्टम कहने लग जाता है कि आपको भूल भुलैया वर्ल्ड में भेजा जा रहा है, लेकिन आपको सीजर का ध्यान रखना होगा। यह आपकी वफादारी करेगा, लेकिन अगर इसका वफादारी का स्तर नीचे गिरा तो यह आपकी बात को बिल्कुल भी नहीं मानने वाला। आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। जिसे सुनने के बाद ली हुआन डर जाता है और अपने मन में कहने लग जाता है कि धत तेरी की लग गए मेरे तो। और उसका सिस्टम कहता है कि अगर आपने इसका ध्यान खराब तरीके से रखा तो यह आपको मार भी सकता है या फिर आपको छोड़कर भी जा सकता है।
जिसे सुनने के बाद हमारा मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचने लग जाता है कि क्या वह अपने मालिक को भी छोड़ देगा। पिछली गेम के सिस्टम में तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। फिर हम देखते हैं कि ली हुआन अपने मन में सोच रहा होता है कि हाँ, सच में मेरे साथ बहुत ही ज्यादा गलत हुआ है, लेकिन अब इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। चाहे यह आदमी कितना भी ज्यादा खतरनाक दिखता हो, लेकिन उसकी शक्ल बिल्कुल वफादार कुत्ते जैसी है। अब मुझे इस दिल पर पत्थर रखकर संभाल नहीं होगा। मैं इस वक्त सबसे खराब सिचुएशन में फंस चुका हूं। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो यह मुझे मार डालेगा। और यह सोचने के बाद ली हुआन बहुत ही ज्यादा डरा हुआ होता है। लेकिन हम अचानक से देखते हैं कि उसके पीछे एक छोटा सा बच्चा होता है जो ली हुआन को देख रहा होता है और अचानक से वह बड़ी ही तेजी के साथ ली हुआन के पीछे आ जाता है, जिसे देखने के बाद ली हुआन थोड़ा सा हैरान हो जाता है और अचानक से वह उससे टकरा जाता है, जिसे देखने के बाद ली हुआन चिल्लाता है कि नहीं, अभी मैं बहुत ही ज्यादा खराब सिचुएशन में हूं, मैं इसे नहीं संभाल सकता। और हम देखते हैं कि उसे छोटे से बच्चों के धक्के की वजह से ली हुआन जमीन पर धड़ाम से गिर जाता है, जिसके गिरते ही सीजर की नजर उसे पर पड़ जाती है और ली हुआन यह सब देखने के बाद डर जाता है और अपने मन में कहता है कि धत तेरी, लगता है कि मेरे लग गए। लेकिन हम देखते हैं कि सीजर ली हुआन के बिल्कुल सामने आ चुका होता है, जिसे देखने के बाद ली हुआन डर जाता है और सीजर उसकी तरफ हाथ बढ़ा रहा होता है, जिसे देखने के बाद ली हुआन अपने मन में सोच रहा होता है कि यह सबसे खराब सिचुएशन है मेरी। लेकिन अचानक से सीजर कहने लग जाता है कि बॉस खड़े हो जाओ, आपको चोट लग गई होगी, क्या आप ठीक हैं? जिसे सुनने के बाद ली हुआन थोड़ा सा हैरान हो जाता है और डरते हुए कहने लग जाता है कि मैं नंबर वन हूं और गिरने से भला मुझे चोट कैसे लग सकती है। और हम देखते हैं कि ली हुआन खुद ही खड़ा हो जाता है और सीजर की तरफ हाथ बढ़ाने लग जाता है, लेकिन वह थोड़ा सा हैरान हो जाता है और हम देखते हैं कि सीजर उसे देखने बाद मुस्कुरा रहा होता है और ली हुआन का सिस्टम कहने लग जाता है कि सीजर के लिए आप एक करिश्माई बोस हैं और वह आपके साथ सदा वफादार रहना चाहता है और सीजर को आपको शर्ट की खुशबू आती है जो उसे काफी ज्यादा कमाल की लगती है, लेकिन सबसे खराब सिचुएशन में वह आपकी शर्ट की खुशबू को सूंघ कर आपको मार भी डाल सकता है। जिसे सुनने के बाद तो ली हुआन की फट जाती है और वह अपने मन में सोचने लग जाता है कि यह तो मेरे लिए सबसे बड़ी गड़बड़ की बात हो गई, मुझे क्या करना चाहिए। और ली हुआन का सिस्टम उसे कहने लग जाता है कि जाओ उस गली में उसे पकड़ो, जिसे सुनने के बाद वह हैरान हो जाता है और उसका सिस्टम कह रहा होता है कि आपको उस जब कतरा को दस मिनट के अंदर पकड़ना होगा, नहीं तो आपकी कीमती चीज आपसे गायब हो जाएगी। जिसे सुनने के बाद ली हुआन अपनी जेब को देखने लग जाता है और हैरान हो जाता है और वह बच्चा वहां से भाग रहा होता है और वह उसे बच्चों की टकराने की मेमोरीज को याद करने लग जाता है और हैरान हो जाता है और कहने लग जाता है कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। और यह सोचने के बाद ली हुआन गुस्से में हो जाता है और कहने लग जाता है कि सीजर जाओ उसे पकड़ो, जिसे सुनने के बाद सीजर गुस्से में कहने लग जाता है कि यह सर, मैं भी पकड़ता हूं उसे। और यह कहते ही सीजन बड़ी तेजी के साथ उसे बच्चों को पकड़ने के लिए निकल जाता है और लीहुआन का सिस्टम कहने लग जाता है कि सीजर ने आपके गुस्से को सेंस कर लिया है और उसकी वजह से वह उसे बच्चों को पकड़ने के लिए गया है, जिसे सुनने के बाद ली हुआने अपने मन में कहने लग जाता है कि क्या मेरे गुस्से की वजह से क्या वह उसे बच्चों को पकड़ने के लिए गया है। लानत है इस पर, यह कितना ज्यादा डरावना है, मुझे तो इसे खुद ही डर लगता है। और हम देखते हैं कि वह लड़की भी सीजर को देखने के बाद थोड़ी सी हैरान हो जाती है और हमारे मैन कैरेक्टर की नज़र उसे पर पड़ती है, जिसे देखने के बाद हमारा ली हुआन थोड़ा सा सोचने लग जाता है और वह उसे कहता है कि है क्या, तुम ठीक हो? और हम देखते हैं कि वह लड़की ली हुआन को बड़े ही गुस्से के साथ देखती है और हमारा मैन कैरेक्टर उसे देखकर थोड़ा सा हैरान हो जाता है और वह अपने मन में सोचने लग जाता है कि वह मुझे ऐसे क्यों देख रही है, क्या मैं कोई कूड़ा कचरा हूं? उसने सीजर के साथ तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया। और यह सोचने के बाद ली हुआन बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और उसे लड़की को डराते हुए कहने लग जाता है कि ए देखो जरा, तुम्हें जितना खतरनाक मेरा गुलाम लगता है उससे भी ज्यादा खतरनाक मैं हूं और मेरे साथ भी ऐसा ही व्यवहार करना है जैसे तुम उसके साथ करती हो। अगर तुमने दोबारा मुझे कचरे की नजर से देखा तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। जिसे सुनने के बाद वह लड़की बहुत ही ज्यादा डर जाती है और कहने लग जाती है कि मुझे माफ कर देना, मैं दोबारा से ऐसा नहीं करूंगी। जिसे सुनने के बाद ली हुआन कहने लग जाता है कि जो लोग ज्यादा बातें करते हैं मैं उनसे बहुत ही ज्यादा नफरत करता हूं। जिसे सुनने के बाद तो वह लड़की रोने लग जाती है और कहने लग जाती है कि मेरे पास सिर्फ यह है, यह ले लो और मुझे जाने दो। जिसे देखने के बाद ली हुआन कहने लग जाता है कि क्या एक सिक्का इसमें तो सिर्फ आधा खाया हुआ से भी मिलेगा। और ली हुआन की यह बात सुनने के बाद वह लड़की और भी ज्यादा रोने लग जाती है और हमारा मैन कैरेक्टर अपने मन में कहने लग जाता है कि चलो छोड़ो इसको। और हम देखते हैं कि हमारे मैन कैरेक्टर का सिस्टम कहने लग जाता है कि सीजर ने उसे जेब कतरे को पकड़ लिया है, जिसे सुनने के बाद ली हुआन हैरान हो जाता है। और यह सब सुनने के बाद ली हुआन अपने मन में सोच लग जाता है कि वह मेरा गुलाम तो सच में बहुत ही ज्यादा कमाल का है, मैं जो भी उसे करने के लिए कहता हूं वह आसानी के साथ कर देता है, वह काफी ज्यादा अच्छा काम करता है मेरे लिए। लेकिन हम अचानक से देखते हैं कि वह लड़की किसी को देखकर हैरान हो जाती है और कहने लग जाती है कि यह यह नहीं हो सकता। और यह सब सुनने के बाद तो ली हुआन की भी नजर उसे पर पड़ती है और कहने लग जाता है कि क्या हुआ, लेकिन वह किसी को देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाता है। और हम देखते हैं कि वहां पर सीजर आ चुका होता है और हम देखते हैं कि उसकी तलवार में वह छोटा सा बच्चा बंधा हुआ होता है। और दोस्तों इसी के साथ हमारे यह manhwa भी एंड हो जाता है। दोस्तों आपको यह मानव कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।